Echinoderm Embryology Morulation and the Blastulation. First the contents: morula formation, blastocoel formation, cilia development and primary mesenchyme. Morula stage. Students, अगर हम देखें जाइगोट फर्स्ट सेल है जो कि नेक्स्ट जनरेशन को रिप्रेजेंट करता है, जिसे कंप्लीट एनिमल ने डेवलप होना है। जाइगोट के अंदर इनिशियली सेल डिवीजन्स होंगी जिसको हम क्लीवेज कहते हैं, और क्लीवेज के बाद when we will have a ball of cell. जो बॉल ऑफ सेल होगा it is actually the morula stage. तो इसके simply morulation, ball of cell के बनने को हम सिंपली मोरुलेशन का नाम देते हैं या इसको मोरूला स्टेज का नाम देते हैं। सो मोरूला क्या है? It is the ball of cell, solid ball of cell which is formed after the cleavage, after the cell division. Initial cell division के बाद बॉल ऑफ सेल बना है, ये मोरूला है। मोरूला की जो पहचान है वो ये है कि सॉलिड बॉल, इसके अंदर किसी तरह की कोई कैविटी मौजूद नहीं होती है, it is the solid ball जो है वो मौजूद होगा। यह आप सिंपली देख सकते हैं इस डायग्राम में कि इनिशियली क्लीवेज हो रही है और क्लीवेज के बाद at the end we are having a ball of cell and this ball of cell is called the morula. इसको हम जब मोरूला का नाम देंगे। नेक्स्ट स्टेज के ऊपर मोरूला के अंदर जो सेल्स हैं वो अपने आप को ऑर्गेनाइज करना शुरू करते हैं and they form a single layer of cells with cavity between them. Cells इस तरह से अरेंज होंगे कि दरमियान में एक हॉलो स्पेस यानी फ्लूइड फिल्ड कैविटी जो बन जाएगी। तो इस कैविटी के को हम ब्लास्टोसील कहेंगे और इस स्टेज के ऊपर एम्ब्रियो को हम नाम देंगे ब्लास्टूला का। अब ये जो कैविटी बनने का प्रोसेस है या ब्लास्टूला बनने का जो प्रोसेस है, it is called blastulation. तो अगर हमें कोई ब्लास्टुलेशन का पूछता है तो blastulation is a process during which blastocoel is formed and embryo is converted from morula to the blastula stage. अगर ब्लास्टो ब्लास्टूला स्टेज को अगर हम देखें या ब्लास्टोसील को देखें, ब्लास्टोसील कैविटी है जो बाहर से अगर हम देखें तो हमें बिल्कुल राउंड फॉर्म में सेल नजर आएंगे, लेकिन जब एम्ब्रियो को काट कर देखें तो उसके दरमियान हमें बाकायदा स्पेस नजर आएगी जो आमतौर पर फ्लूइड या लिक्विड से फिल होती है। जब ब्लास्टोसील के जो सेल्स हैं जो उसको लाइन कर रहे हैं, they are single line of cells. अब नीचे वाले सेल जो हैं they are larger size. Larger size में होने की जो बेसिक रीज़न है वो है क्योंकि नीचे वाले सेल्स एक्चुअली वेजिटल पोल से ओरिजिनेट हुए थे, तो वेजिटल पोल के सेल योक की वजह से थोड़े बड़े साइज़ के होते हैं। डायग्राम में आप इसमें क्लियरली देख सकते हैं कि how the blastocoel is developed. Initially cells अपने आप को अलाइन करेंगे और एक बीच में कैविटी डेवलप होना शुरू हो जाएगी। सेकेंड स्टेज के ऊपर आपको बाकायदा एक सेंटर में कैविटी नज़र आ रही है, this is blastocoel. इस तरह से थर्ड स्टेज के ऊपर ब्लास्टोसील फॉर्मेशन कंप्लीट हो चुकी है, यानी ब्लास्टूला स्टेज है वो कंप्लीट है। इसमें अगर आप इसको देखें ब्लास्टोसील है, ब्लास्टोसील की जो बॉटम के ऊपर सेल्स हैं वो ज़्यादा बड़े हैं।
जबकि जो टॉप वाले सेल्स हैं वो स्मॉल साइज़ के हैं। उसकी वजह यह है कि जो टॉप वाले सेल्स हैं they belong to animal pole. Animal pole के सेल्स स्मॉल साइज़ के होते हैं क्योंकि वो रैपिड सेल डिवीजन कर रहे होते हैं। वेजिटल पोल के सेल्स बड़े हैं क्योंकि उनके अंदर सेल डिवीजन स्लो होती है। वंस ब्लास्टोसील इज फॉर्म्ड, अब जब ब्लास्टोसील बन चुकी होती है तो उससे अगला स्टेज जो है वो है ब्लास्टूला के ऊपर सिलिया का डेवलप होना। तो ब्लास्टूला के जो सेल्स हैं उनके ऊपर बाकायदा सीलिया फॉर्मेशन होगी। अच्छा, इंटरेस्टिंगली अगर हम देखें डेवलपमेंट की जो शुरू की स्टेजेस हैं ये फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन के अंदर ही हो रही हैं। फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन का मतलब यह है कि वो वाइटलाइन मेम्ब्रेन जो बाद में, तो ये एग मेम्ब्रेन भी इसको बोलते हैं, तो एग मेम्ब्रेन या फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन के अंदर ही डेवलपमेंटल स्टेजेस हो रही होती हैं टिल ब्लास्टूला स्टेज। अब ब्लास्टूला स्टेज के ऊपर जैसे ही सीलिया डेवलप होंगे तो they will break the egg membrane या वाइटलाइन मेम्ब्रेन। तो वाइटलाइन मेम्ब्रेन या जिसको फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन बाद में नाम दिया जाता है, तो फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन को ये ब्रेक करेंगे सीलिया, और इसके बाद जो एम्ब्रियो है it will come out from the fertilization membrane, तो उस प्रोटेक्टिव मेम्ब्रेन से बाहर आ जाएगा एंड विल स्टार्ट स्विमिंग। ये मूव करना शुरू कर देगा, स्विमिंग करना शुरू कर देगा। इस जैसे ये स्विमिंग स्टार्ट करेगा उसके बाद इसकी गैस्ट्रुलेशन स्टेज कंप्लीट होगी और उसके बाद ये लार्वी में कन्वर्ट हो जाएगा। अच्छा, ब्लास्टुलेशन के एंड के ऊपर अगर हम जाते हैं तो जब उसके सीलिया फॉर्मेशन हो चुकी होती है तो फिर उसके जो ब्लास्टोसील है उसको अगर हम ऑब्जर्व किया जाए तो कुछ सेल्स होते हैं जो साइड की वाल से उतर कर ब्लास्टोसील के नीचे जाकर बैठ जाते हैं। वो सेल्स जो वाल से डिटैच होकर ब्लास्टोसील में जाकर सेटल डाउन हो गए हैं, they are actually called as the mesenchyme cells. उनका मीजनकाइम सेल्स कहते हैं क्योंकि उन्होंने आगे जाकर फर्दर स्पाइक्यूल्स बनाने हैं जो उसको जो है वो स्केल्टन के तौर पर रोल प्ले करते हैं। तो ये आमतौर पर जो मीजनकाइम का बनना ये ब्लास्टुलेशन का एंड और गैस्ट्रुलेशन का स्टार्ट होता है। यहाँ डायग्राम आप क्लियरली देख सकते हैं कि सेकेंड स्टेज के ऊपर आप देख रहे हैं cilia have been appeared, cilia appear हो चुके हैं, ब्लास्टोसील दरमियान में बन चुकी है। उसके बाद थर्ड स्टेज के ऊपर अगर हम देखें तो कुछ सेल्स ऐसे हैं जो साइड वाली वॉल को छोड़कर ब्लास्टोसील के बॉटम में आकर सेटल डाउन हो गए हैं। इन सेल्स को हम क्या नाम देंगे? They are actually the primary mesenchyme cells. ये प्राइमरी मीजनकाइम सेल बाद में कुछ स्केलेटल कंपोनेंट्स बनाएंगे, स्पाइक्यूल्स जो हैं उसको बनाएंगे।